Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं फिर हाजिर हो गई हूँ आपके लिए बहुत ही यूज़फुल किचन टिप्स लेकर। आज की हमारी टिप्स बहुत ही ज़्यादा खास होने वाली हैं, तो वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा। वीडियो अगर अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो यहाँ पर ना मेरी बहुत सारी टिप्स हैं जो आपके बहुत काम आने वाली हैं, स्पेशली आपका टाइम और पैसा दोनों बचेगा। तो यहाँ पर मेरी जो सबसे पहली टिप है वो है हमारे बर्तनों को लेकर। हम लोग हमेशा एक गलती करते हैं ज़्यादातर लोग कि रात को हम लोग जब भी बर्तन साफ़ करके रख देते हैं ना, तो उन्हें हम डलिया में मैक्सिमम टाइम ऐसे ही खुला ही छोड़ देते हैं। तो उससे क्या होता है कि रात को यहाँ पर छिपकली, कॉकरोच, मच्छर, मक्खी, तमाम मतलब कीड़े मकोड़े ऐसे आते हैं जिनसे कि हमारे इन बर्तनों पर घूम कर चले जाते हैं और हमें पता भी नहीं चलता है। तो आप क्या करें कि इसमें ऐसा कुछ ना हो और हम लोग सुबह आकर उनमें फटाफट से खाना बनाना शुरू कर देते हैं, क्योंकि हमें तो पता ही नहीं, हमने तो देखा ही नहीं कि इनके साथ, बर्तनों के साथ इसमें ऐसा क्या हुआ था। तो आपको ऐसा कभी नहीं करना है। रात के टाइम जब भी आप बर्तन साफ़ करके जा रही हैं तो प्लीज़ आप अपने बर्तनों को किसी भी कॉटन के अच्छे से कपड़े से, मोटे से कपड़े से इन्हें ढक कर जाइए, ताकि इनके ऊपर कोई भी कॉकरोच या छिपकली वगैरह अगर चली भी जाए तो हमारे बर्तनों पर बैक्टीरिया ना लगे, क्योंकि ये हमारी हेल्थ का सवाल है और हेल्थ के साथ कोई खिलवाड़ नहीं होनी चाहिए। तो मैं हमेशा अपने बर्तनों को रात को इस तरह से ढककर ही जाती हूँ, इसलिए आपके साथ भी शेयर किया है। अगर टिप अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा और मुझे कमेंट कर कर ज़रूर बताइएगा कि क्या आप भी अपने बर्तनों को रात में ढककर जाते हैं, नहीं जाते हैं तो आज से ही शुरू कर दीजिए। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट आइडिया की तरफ। तो मेरा जो नेक्स्ट आइडिया है वो है एक्सपायरी टैबलेट को लेकर। टैबलेट हमारे घर में एक्सपायर कभी-कभार हो ही जाती हैं और अगर नहीं होती हैं तो आप एक बार इसका यूज़ ज़रूर करके देखिएगा, आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा। तो यहाँ पर मैंने दो टैबलेट्स ले ली हैं, दो टैबलेट्स को मैं अच्छे से पीस लूँगी। पीसने के लिए मैंने यहाँ पर खल्लड़ का इस्तेमाल नहीं किया है क्योंकि उसमें फिर बैड स्मेल हो जाती है ना, इसलिए। तो आप क्या कीजिए कि इसमें मैंने वहीं स्लैब पर पीस लिया है और उसके बाद मैं इसको अपने किसी भी पुराने बर्तन में भर कर रख लूँगी। और दवाई को भरने के बाद में आप इसमें डाल लीजिए थोड़ा सा कॉलगेट। जी हाँ, जितना आप एक दिन में टूथपेस्ट में लगाते हैं ना, बस उतना उतना ही काफ़ी है। टूथपेस्ट डालने के बाद में आपको इसे करना है अच्छे से मिक्स, और मिक्स करने के लिए यहाँ पर आप थोड़ा सा इसमें पानी का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने थोड़ा सा थोड़ा थोड़ा करके पानी डाला है ताकि हमें ये बहुत ही स्ट्रॉन्ग सोल्यूशन बन जाए, जिससे हम अपना ना बहुत सारा समय और पैसा दोनों बचा सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने इसमें थोड़ा-थोड़ा करके दो बार पानी डाला है। उसके बाद करीबन दो से तीन चम्मच आप इसमें पानी डाल सकते हैं, जिससे ये एकदम पावरफुल स्ट्रॉन्ग सॉल्यूशन बनकर तैयार हो जाएगा। अब इस सॉल्यूशन का हम कहाँ पर और कैसे किस लिए इस्तेमाल करेंगे उसके लिए वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। वीडियो अगर अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। साथ ही साथ अपने फैमिली फ्रेंड्स में भी ज़रूर शेयर कीजिएगा ताकि उनको भी हेल्प मिल सके। तो यहाँ पर मैं अपने श्रिंक में इसका इस्तेमाल करने वाली हूँ। कई बार ऐसा होता है हार्ड वाटर के निशान बहुत ज़्यादा श्रिंक में पड़ जाते हैं, हालांकि मेरी श्रिंक में नहीं है, लेकिन जिन लोगों के यहाँ हार्ड वाटर आता है ना तो वहाँ पर उन लोगों को पता होता है कि इसके निशान कितने ज़्यादा गंदे पड़ जाते हैं।
तो उस टाइम पर आप ब्रश से या फिर स्क्रबर से किसी से भी इसको ना डालकर सोल्यूशन को अच्छे से रब कीजिए। और आप देखेंगे कि कितना भी आपके श्रिंक में स्पॉट्स लग गए हों हार्ड वाटर के या फिर किसी भी चीज़ के तो वहाँ पर आप इस ट्रिक को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपकी सारी श्रिंक एकदम नई जैसी चमक उठेगी। तो मैंने यहाँ पर अपने स्क्रबर से ही साफ़ किया है ताकि स्क्रबर में भी अगर कोई बैक्टीरिया है तो वो भी सब ख़त्म हो जाएंगे। तो एक साथ दो दो काम हो सकते हैं और आपकी श्रिंक एकदम नई जैसी चमक उठेगी। अच्छा, इस चीज़ को आप अपने वॉश बेसिन के साथ भी कर सकते हैं। अगर आपका वॉश बेसिन गंदा हो गया है, आपको लग रहा है कि ये साफ़ नहीं हो रहा है, तो हार्पिक का इस्तेमाल आप नहीं करना चाहते हैं, क्योंकि हार्पिक का इस्तेमाल हर एक को सूट नहीं करता है, किसी किसी को तो स्किन एलर्जी हो जाती है। तो उस टाइम पर आप सिर्फ टूथपेस्ट लीजिए और अपने टूथपेस्ट को ज़रा सा किसी भी स्क्रबर पे लगा लीजिए या ब्रश की मदद से आप अपना वॉश बेसिन वगैरह क्लीन करेंगे ना तो एकदम नई जैसा चमक उठेगा। उसके बाद जो भी सोल्यूशन बचा है उस सोल्यूशन को हम अपने रात के टाइम अपनी श्रिंक में डालकर छोड़ देंगे। उसके बाद हम पानी नहीं डालेंगे, जिससे क्या होगा कि इसके अंदर पाइप के अंदर कोई भी अगर कीड़ा मकोड़ा होगा ना वो सारे ख़त्म हो जाएंगे। साथ ही साथ अगर कोई बैड स्मेल आ रही है ना तो वो भी ख़त्म हो जाएगी। तो ये छोटी छोटी सी ट्रिक्स होती हैं जिनसे हमारे घर के ना बहुत सारे जो काम होते हैं वो आसान हो जाते हैं और हम अपने ही हाथों से थोड़ा सा पैसा बचा पाते हैं। तो इसी के साथ बढ़ते हैं नेक्स्ट टिप की तरफ। नेक्स्ट टिप के लिए मैंने यहाँ ली है एक चम्मच के करीब अजवाइन और उसे मैं अपने हाथों से अच्छे से क्रश कर लूँगी। क्रश करना बहुत ज़रूरी है क्योंकि जब हम इसे क्रश करते हैं ना अजवाइन को, तो ये इसमें इसके अंदर से जो ऑयल होता है वो रिलीफ होता है, जिसकी वजह से इसका और भी स्ट्रॉन्ग फ्लेवर आ जाता है। उसके बाद हम लेंगे थोड़ी सी कॉटन, और कॉटन थोड़ा सा ज़्यादा सा क्वांटिटी में चाहिए तो यहाँ पर मैंने कॉटन को ले लिया है और कॉटन के ऊपर हमें थोड़ा सा कॉटन को फैलाकर ये अजवाइन डाल देनी है। अजवाइन को डालने के बाद इसमें हमें दो तीन चीज़ें और ऐड करनी है। उसके बाद हमारे ये बहुत ही काम की चीज़ बनकर तैयार हो जाएगी, जो आपको मतलब कहते हैं ना मौसम की ज़रूरत, ये मौसम की ज़रूरत है इस समय हमारे मतलब इस समय जो मौसम हो रहा है उस टाइम पे हमें ये ट्रिक ज़रूर करनी चाहिए और डेली करनी चाहिए। तो लेकिन आप इसे एक दिन बनाकर रख लेंगे तो आठ दिन के लिए आप फ्री हो जाएंगे, आपको डेली डेली नहीं करना पड़ेगा। यहाँ पर मैंने आठ से दस लौंग ली हैं और दो कपूर की टिक्की ली हैं। तो कपूर की टिक्की को मैं कॉटन के ऊपर रख कर और उसी के ऊपर इसे क्रश कर दूंगी और बहुत आसानी से क्रश हो जाती हैं। और उसके बाद हम इस कपूर को भी इसके ऊपर फैला देंगे और इन सब चीज़ों को फैलाने के बाद में आपको ना इसे हथेली की मदद से मतलब फ़ोल्ड करना है, बाती को अच्छे से फ़ोल्ड कर लीजिए, जिससे कि जब हम इसको जलाएं तो ये अच्छे से इसमें हमने जितनी भी चीज़ें डाली हैं उनका अच्छे से फ्लेवर भी आ जाए और ये बाहर भी ना निकलें। तो देखिए हाथों की मदद से कुछ इस तरह से आपको इस बाती का रूप दे देना है, ठीक है। और उसके बाद अगर आपके पास कोई बड़ा दीपक है तो बड़ा दीपक ले लीजिए। यहाँ पर मेरा दीपक बहुत छोटा है, लेकिन मैं जिसमें डेली जलाती हूँ मैं उसमें जलाने वाली हूँ। अगर आपके पास दीपक है तो आप दीपक में जला लीजिए। तो मैंने यहाँ पर एक अपना अलग बर्तन किया हुआ है जिसमें मैं हमेशा जलाती हूँ। आज मेरी ये ख़त्म हो गई थी तो मैंने सोचा आप लोगों के साथ भी शेयर कर लूँ, क्योंकि मैं अपने लिए ये बना रही थी।
तो मैंने यहाँ पर ये बाती बना लिया। उसके बाद हम इसमें डालेंगे जो नीम का तेल होता है ना वो। अगर आपके पास नीम का तेल नहीं है तो कोई परेशानी की बात नहीं है, आप इसमें मस्टर्ड ऑयल का भी इस्तेमाल कर सकती हैं। जी हाँ, मस्टर्ड ऑयल भी बहुत अच्छे से वर्क करता है। अच्छा, तेल डालने में बिल्कुल कंजूसी मत कीजिएगा, क्योंकि आप इसे एक दिन बनाकर आठ दिन के लिए इस्तेमाल करने वाली हैं। जी हाँ, आपको रोज़ रोज़ बनाने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो यहाँ पर मैंने करीबन पाँच से छः चम्मच तेल का इस्तेमाल किया है और ये मेरा तेल ना आठ दिन आराम से चल जाता है, कोई दिक्कत नहीं होती, क्योंकि इसे हमें सिर्फ आधा घंटे के लिए जलाना होता है। आधा घंटे में ही ये इतना अच्छे से वर्क करती है कि आप पूछिए मत। तो यहाँ पर मैंने बत्ती को अच्छे से सेट कर दिया है ताकि इसका जो भी हमने इसके अंदर डाला है वो निकले नहीं। उसके बाद अब हम इसे जलाएंगे। ऊपर की नोक मैंने थोड़ी सी पतली रखी है ताकि हमें जलाने में पहली बार आसानी हो। तो यहाँ पर हम इसे जलाकर आप हर उस जगह पर इसे रख दीजिए, घुमा दीजिए अपने पूरे घर में जहाँ पर आपके घर में मच्छर मक्खी या कॉकरोचेज आते हैं। इन दिनों में ना मच्छर मक्खी की शिकायत इतनी ज़्यादा हो जाती है, लेकिन अगर आप इसको डेली करेंगे ना सुबह शाम, तो आपके घर में एक भी मच्छर मक्खी बिल्कुल नहीं आएगा। पूरे घर में आप इसे घुमा दीजिए और उसके बाद ऐसी जगह पर रख दीजिए जहाँ पर आपको लगता है कि यहाँ से मच्छर मक्खी ज़्यादा आते हैं, जैसे मेन गेट होता है या फिर विंडो वाली साइड में। तो आप आधा घंटे इसको जला कर रखिए, उसके बाद आप इसे बुझा दीजिए और इसको आप नेक्स्ट डे फिर से जला लीजिए, आपको बहुत ही अमेजिंग रिजल्ट मिलेगा। I hope छोटी सी ट्रिक्स है लेकिन आपको बहुत पसंद आएगी, एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा। तो जो मेरी नेक्स्ट टिप है, इस तरह हमारे कॉटन के जो ब्लाउजेज़ होते हैं उनको लेकर है। कॉटन के ब्लाउज़ बहुत ज़्यादा हल्के होते हैं और जब भी हम इनमें सेफ्टी पिन वगैरह लगाते हैं ना साड़ी के साथ, तो आप देखते हैं बहुत जल्दी यहाँ से फट जाते हैं। तो आपको इसी ब्लाउज़ के साथ, इसी ब्लाउज़ के कपड़े से एक बहुत ईजी ट्रिक बताने वाली हूँ जिससे कि ये ब्लाउज़ कभी नहीं फटेंगे। आपको क्या करना है, जो भी ब्लाउज़ के अंदर वाला पार्ट होता है ना, जहाँ पर भी आपको लग रहा है एक्स्ट्रा कपड़ा है, जहाँ पर मार्जिन छोड़ते हैं, वहाँ से आप थोड़ा सा कपड़ा इसके लिए कट कर लीजिए। जी हाँ, ज़्यादा नहीं करना है, बहुत थोड़ा सा करना है, लेकिन इससे ना आपका बहुत ज़्यादा काम आने वाला है। आपका ब्लाउज़ नेक्स्ट टाइम कभी नहीं फटेगा। आपको क्या करना है, जब भी यहाँ पिन लगाते हैं ना, उससे पहले आप इस कपड़े को लीजिए और खूब सारी मोटा सा लेयर करके इसे सेफ्टी पिन के अंदर घुसा दीजिए। इससे क्या होगा, जब भी आप इसे सेफ्टी पिन को अब ब्लाउज़ में लगाएंगे ना, तो अब ये आपका ब्लाउज़ बिल्कुल नहीं फटेगा, क्योंकि हमने पहले से ही इसमें कपड़ा लगा दिया है। अच्छा, ज़रूरी नहीं है आप ब्लाउज़ में से ही कपड़ा कटें, आपके पास कोई भी पुराना बेकार कपड़ा पड़ा हो आप उसको भी लगा सकते हैं। यहाँ पर मेरे पास कोई कपड़ा नहीं था, इसीलिए मैंने आपको ट्रिक बताई है। जैसे बहुत टाइम ऐसा होता है हम कहीं बाहर हैं और हमारे पास मतलब एक्स्ट्रा कपड़ा नहीं है, लेकिन हमें अपने ब्लाउज़ में इस तरीके से ब्लाउज़ को तुरंत पहनना है, तो उस टाइम पर ये ट्रिक बहुत अच्छे से काम करती है। आप ज़रा सा कपड़ा इसी के अंदर लगा देंगे ना, तो नेक्स्ट टाइम आपका कपड़ा बिल्कुल भी नहीं फटेगा। तो छोटी छोटी सी ट्रिक्स हैं लेकिन बहुत काम की हैं। तो मेरी नेक्स्ट टिप है, इस तरह हमारे जब गर्मियों में हम जल जाते हैं ना, तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है।
जलन तो हमें हमेशा ही होती है, लेकिन गर्मियों में कुछ ज़्यादा ही होती है। तो यहाँ पर मेरा हाथ हल्का सा जल गया है गैस से, तो उस टाइम पर मतलब गर्मियों में इतनी ज़्यादा जलन एक्स्ट्रा हो जाती है, तो उस टाइम पर आपको बहुत छोटी सी ट्रिक बताऊँगी, लेकिन टू थाउजेंड परसेंट ये बहुत अच्छे से वर्क करती है। ना तो आपके जलन होगी, ना ही आपके छाले पड़ेंगे, कुछ भी नहीं होगा। और ये चीज़ आपको अपने घर में ही मिल जाएगी। जी हाँ, शहद। शहद जो होता है ना, अगर आप कहीं भी जल गए हैं, कहीं पर भी आप जल गए हैं ना, तो उस टाइम पर आप शहद लगा लीजिए। बस आपको दूसरी कोई चीज़ लगाने की ज़रूरत नहीं है, चाहे आपका फेस हो, चाहे हाथ पैर हो, कुछ भी हो, आप कहीं पर भी जल गए हैं तो उस टाइम पर आप शहद की एक मोटी सी लेयर लगा लीजिए। आप देखेंगे ना तो जलन होगी और ना ही इस जगह पर कभी मतलब छाले भी नहीं पड़ेंगे, आपको पता भी नहीं चलेगा कि यहाँ पर आप कभी जले भी थे। ये एक चीज़ आपको करीबन चार पाँच घंटे तक लगातार लगाए रखनी है और चार पाँच घंटे में ही आप देखेंगे कि पूरी जलन शांत हो गई है और ना ही यहाँ पर रेडनेस रहेगी, ना ही कोई स्पॉट पड़ेगा। तो ये छोटी सी ट्रिक है, लेकिन बहुत काम की है, मेरी आजमाई हुई ट्रिक है। इस तरह से जब भी मैं जल जाती हूँ तो मैं शहद लगा लेती हूँ, जिससे ना मेरे तो कोई स्पॉट पड़ता है और ना ही जलन होती है। तो ये आई होप आपको मेरी ये ट्रिक ज़रूर पसंद आएगी। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट टिप की तरफ। नेक्स्ट टिप है मेरी झाड़ू को लेकर। झाड़ू तो हम डेली लगाते हैं, सुबह शाम लगाते हैं, लेकिन क्या आपने अपनी झाड़ू के साथ साथ पोछा भी लगाया है? नहीं लगाया तो चलिए आज लगा लेते हैं। बहुत कमाल की ट्रिक शेयर करने वाली हूँ, अगर पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो यहाँ पर मैंने ली है पुरानी टी शर्ट और पुरानी टी शर्ट को ना हम झाड़ू के अंदर कर देंगे। झाड़ू को मतलब हम टी शर्ट पहना देंगे, कहने का मतलब ये है। तो झाड़ू का जो आगे वाला पार्ट होता है ना, उसे हम इस तरीके से झाड़ू को टी शर्ट के साथ कवर कर देंगे। और कवर करने के लिए यहाँ पर आप दो रबर बैंड ले सकते हैं। दोनों रबर बैंड की मदद से आप इसे ऊपर और नीचे दोनों तरफ अच्छे से टाई कर दीजिए, जिससे कि ये हमारा ना बहुत अच्छे से एक टूल बनकर तैयार हो जाएगा। बिना मतलब हमारा मेहनत के, बिना झंझट के, कुछ भी नहीं करना है आपको, सिर्फ दो रबर बैंड लगानी है। जो भी आपके घर में पुरानी रबर बैंड हो या फिर पुरानी टी शर्ट हो, उनकी मदद से आप इसे लगा दीजिए, एक रबर बैंड ऊपर और एक रबर बैंड नीचे। इससे क्या होगा कि आपको ना जब आप सफाई करेंगे तो बहुत आसानी से आपकी डबल मतलब मेहनत बच जाएगी। और सिर्फ झाड़ू पोछा ही नहीं, बहुत सारी चीज़ें। तो जैसे हमने इसको ऐसे लगा दिया, अब यहाँ पर हमें इसे ऐसे ही सिंपल नहीं इस्तेमाल करना है। आपको क्या करना है, इस पर थोड़े से पानी के छिट्टे डाल लीजिए। जी हाँ, थोड़ा थोड़ा गीला करना है, ज़्यादा गीला नहीं करना है, क्योंकि फिर ज़्यादा भारी हो जाएगी ना तो हमारी झाड़ू भी टूट जाएगी। तो आपको हल्का हल्का गीला करना है, बस कुछ इस तरह से, जैसे मैं हल्का हल्का पानी छिड़क रही हूँ ना, बस उसी तरह से। तो हमने यहाँ पर इसे पानी अच्छे से छिड़क दिया है और उसके बाद अब हम इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे हमारी बहुत सी जगह ऐसी होती है जहाँ पर हमारा पोछा नहीं जा पाता है, जैसे कि सोफ़े के नीचे या फिर बेड के नीचे, और उस जगह पर हम जब झाड़ू पोछा करते हैं ना तो हमारा मतलब वो एरिया रह ही जाता है। आप कितनी भी कोशिश कीजिए, झाड़ू की सिर्फ झाड़ू से ना अच्छे से सफाई नहीं होती है। तो देखिए कितनी एक बार में ही सिर्फ इतनी कितनी कितनी गंदगी निकल कर बाहर आई है। तो इसी तरह से आप सोफ़े के नीचे या बेड के नीचे या फिर आप इसको ना बहुत सारी जगहों पर इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे कि आपकी जो वॉल होती है ना, वॉल इन दिनों में बहुत ज़्यादा गंदी हो जाती है। तो देखिए कितनी जल्दी टी शर्ट हमारी गंदी हो गई। तो यहाँ पर देख सकते हैं आप वॉल का कॉर्नर कितना ज़्यादा गंदा हो रहा है और जो वाइट एरिया होता है वहाँ पर तो और ज़्यादा दिखाई देता है। तो अगर आप टी शर्ट को हल्का सा गीला करके झाड़ू की मदद से इसे साफ़ करेंगे तो आपकी वॉल भी साफ़ हो जाएगी और वहाँ पर जो भी जाले या कीड़े मकोड़े लगे हुए हैं वो सब भी साफ़ हो जाएँगे। तो इस तरह से आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको ज़रूर पसंद आएगी। इससे आपकी डबल मेहनत बच जाती है कि एक बार आप झाल, जाले मारो और दूसरी बार आप डस्टिंग करो। तो दो दो चीज़ों को आप एक बार में कर सकते हैं और बहुत ही अमेजिंग तरीके से इसकी सफाई हो जाती है। तो I hope आपको मेरी ये ट्रिक भी ज़रूर पसंद आई होगी। तो देख सकते हैं आप, हमने पूरी दीवार को एकदम साफ़ कर लिया है और टी शर्ट कितनी ज़्यादा गंदी हो गई है, ये भी आप देख सकते हैं। देखने से बिल्कुल पता नहीं चल रहा था कि इतनी ज़्यादा गंदगी निकलेगी दीवार पे, लेकिन आप देखिए कितनी ज़्यादा गंदगी निकली है। मेरी टी शर्ट पूरी हल्के, इसीलिए मैंने हल्के कलर की ली थी ताकि आप लोगों के साथ शेयर कर सकूँ कि ये चीज़ कितने अच्छे से वर्क करती है। I hope आपको मेरी ये ट्रिक भी ज़रूर पसंद आई होगी। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट टिप की तरफ। नेक्स्ट टिप है मेरी सिलेंडर को लेकर। सिलेंडर आप लोग जब भी लेते हैं तो क्या आप हमेशा सिर्फ यहाँ से चेक करते हैं कि ये हमारा सिलेंडर लीक कर रहा है या नहीं कर रहा है? लेकिन सिर्फ यहाँ से लीक करना ही चेक करना काफ़ी नहीं होता है। आपको ना हमेशा एक चीज़ का और ध्यान रखना चाहिए, यहाँ पर जो नंबर लिखे रहते हैं ये नंबर्स भी ज़रूर देखने चाहिए। जी हाँ, इन नंबर्स का भी एक मतलब होता है। जैसे हमारे ये ए बी सी डी यहाँ पर लिखे रहते हैं, उसका मतलब होता है जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर। चार चार महीने में डिवाइड होते हैं ये, तीन तीन महीने में डिवाइड होते हैं। तीन महीने का मतलब होता है, ए का मतलब होता है जनवरी, फरवरी और मार्च, बी का मतलब होता है अप्रैल, मई, जून, सी का मतलब होता है जुलाई, अगस्त, सितंबर, डी का मतलब होता है अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर। इसका मतलब और जो नंबर्स लिखे होते हैं उसका मतलब होता है सन, जैसे 2034। तो यहाँ पर ए का मतलब है जनवरी और 2034 में ये सिलेंडर एक्सपायर हो जाएगा। तो ये चीज़ आप ज़रूर देखिएगा। I hope मैंने जो बताया आपकी समझ में आ गया होगा। तो आप जब भी नेक्स्ट टाइम सिलेंडर खरीदें तो ये नंबर्स ज़रूर चेक कीजिए। सिर्फ सिलेंडर का लीक होना ही चेक करना काफ़ी नहीं होता है, क्योंकि हमारी इन मिस्टेक्स से ना हमारे घर में बहुत बड़े बड़े हादसे हो जाते हैं। अच्छा, कई बार हम जब सिलेंडर खरीदते हैं तो हम अकेले होते हैं उस टाइम पर घर में, तो उसे उठाना हमारे लिए बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। हर घर में ट्रॉली नहीं अवेलेबल होती है, मेरे घर में तो बिल्कुल नहीं है। तो यहाँ पर आपको छोटा सा काम करना है, अगर हम इसे खींचते हैं तो फर्श पर निशान बन जाते हैं और हमें खींचने में भी दिक्कत होती है। तो उस टाइम पर आप कोई भी थोड़ा सा हार्ड पॉलीथिन ले लीजिए और उस पॉलीथिन को ना अपने सिलेंडर के नीचे लगा लीजिए। लगाने के लिए आपको पूरा सिलेंडर उठाने की ज़रूरत बिल्कुल नहीं है, आपको हल्का सा सिलेंडर आगे उठाना है और नीचे से पॉलीथिन को इसके नीचे पुश कर देना है। और उसके बाद आप सिलेंडर को खींच कर लाएंगे ना तो आसानी से तो आपका सिलेंडर खिंच जाएगा और ज़मीन पर भी बिल्कुल निशान नहीं पड़ेंगे। आप अकेले ही इस चीज़ को आराम से उठा पाएंगे। I hope आपको मेरी सारी ट्रिक्स पसंद आई होंगी। ट्रिक्स अगर पसंद आई हैं तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। साथ ही साथ अपने फैमिली फ्रेंड्स में भी ज़रूर शेयर कीजिएगा और मुझे कमेंट कर कर ज़रूर बताइएगा आपको मेरी सबसे ज़्यादा कौन सी टिप पसंद आई है। साथ ही साथ ये भी बताइएगा कि आप मेरी वीडियो किस गांव या किस शहर से देख रहे हैं, ताकि मैं आपको thanks कर सकूं। तो चलिए ऐसी अमेजिंग टिप्स और ट्रिक्स के साथ मैं मिलूंगी आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।